मुंबई से है जहां लालबाग के एक एमारत में आग लग गई है अविग्न पार्क नाम की इस एमारत की 19 वी मंजिल में सबसे पहले आग लगी और पहलती चली गई है आग 25 माले तक आप देख सकते हैं तस्वीरों में मल्टी स्टोरी बिल्डिंग ये इसमें सत्रवे फ्लोर से आग लगनी शुरू हुई और फिर 25 फ्लोर तक ये आग फैल गई तो मुंबई की ये तस्वीरें आपके सामने हैं लाल बाग इलाका ये बहु मनजिला इमारत आपके सामने और देखें किस तरीके से थुआ जो इस इमारत से बाहर निकलता हुआ नजर आ रहा है आलकि इस इमारत को देखकर ऐसा लग रहा है मुझे कि शायद अभी यहां लोगों की रहाइश नहीं है हम अपने रिपोर्टर से डीटेल्स और लेने की तोशिश करेंगे फिलाल जो तस्वीरें देखने के लिए मिल रही है ऐसे do तरफ से धुआ भी देख रहा है एक तरफ से बहुती काला घना धुआ निकलता हुआ नजर आ रहा है दूसरी तरफ से ये देखे एक तरफ से तो आग की लप्टे और काला घनद हुआ भी उठता हुआ नजर आ रहा है तो देख सकते हैं आप कितनी भीशन ये आग है ये देखें आग की लप्टे नजर आ रही है काला घनद हुआ मुझे ऐसा लगता है कि निर्माना धीन इमारत है अब इसमें लोग रह रहे हैं या नहीं ये कहना अभी मुश्किल है ये 60 मंजिला इमारत है आप देखिये जरा ये हाई राइस बिल्डिंग है हाई राइस बिल्डिंग कुल 60 मंजिले इस इमारत में और जो जानकारी मिल रही है अभी शुरुवाती ये जानकारी है जो सत्रवी मंजिल है मतलब 17 फ्लोर वहाँ पर ये आग लगी है और फिलहाल फायर ब्रिगेट की गाड़ियां जो मौके पर पहुँच रही है इस आग पर काबू पाने के लिए सत्रवी मंजिल से लेकर पचीसवी मंजिल तक इस वक आग की लपटे और घना काला धुआ निकलता हुआ नजर आ रहा है साथ मंजिला इमारत मुंबई के लालबाग इलाके में जहां पर इस वक इस हाई राइस बिल्टिंग में भीशन आग लगी हुई है आग लगने का कारण क्या रहा ये तस्वीर अभी साफ नहीं हूपा रही है वजे अभी नहीं पता चल पाई है अभी जो प्रात मिक्ता है वो इस बात को दी जा रही है कि किसी तरीके से इस आग पर काबो पाया जा सके फिलाल दमकल की गाड़िया जो है वो मौके पर पहुँच चुकी है और आग बुचाने का काम तेजी से अंजाम दिया जा रहा है